Hello everyone, this is Vaani and welcome again to E4English. आज का हमारा टॉपिक है future perfect tense. आज आप सीखोगे कि future perfect tense क्या होता है, किस तरह से इसकी फॉर्मेशन होती है और इसके रूल्स क्या है। ये आज की वीडियो में कवर होगा। और अगर आपको हमारा ये लेक्चर पसंद आता है तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और हमारे जितने भी लेक्चर्स की वीडियोस हैं उन सब की पीडीएफ फाइल के लिए आप फॉलो कर सकते हो हमारी वेबसाइट पर। और आप हमें Instagram और Facebook Page पर भी फॉलो कीजिए जहां पर आपको रेगुलर updates मिलती रहेगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का लेसन future perfect tense. तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि future perfect tense क्या होता है। अब यहाँ पर देखिए फ्यूचर, फ्यूचर का मतलब होता है समय और समय है भविष्यकाल, मतलब जो आने वाला समय है उसे हम फ्यूचर बोलेंगे। परफेक्ट, उस आने वाले समय में वो जो कार्य होता है उसे हम बोलेंगे परफेक्ट। That means कि कोई कार्य जो आने वाले समय में पूरा हो जाएगा, कि आप कल्पना कर रहे हो, आप इमेजिन कर रहे हो कि कल ये काम पूरा हो जाएगा एक स्पेसिफिक टाइम में, कि एक बजे तक कल ये काम पूरा हो जाएगा, तो इसे हम बोलेंगे future perfect tense, कि किसी काम का कंप्लीट होना भविष्य काल में एक स्पेसिफिक टाइम पर, राइट। तो कल्पना करना भविष्य काल में किसी काम के पूरा हो जाने का, उसे हम बोलेंगे future perfect tense. जैसे खा लिया होगा या वो घर आ गया होगा, तो ये सब future perfect tense के Examples हैं। तो काम पूरा हो चुका होगा, भविष्य काल में किसी काम के पूरा हो जाने की कल्पना करना। अब यहाँ पे ग्राफिकली अगर हम देखें तो हमें पता है टाइम तीन तरह का होता है, पास्ट भूतकाल जो समय बीत चुका है, प्रेजेंट जो समय चल रहा है और फ्यूचर जो समय आने वाला है। अब यहाँ पर देखिए हम जिस समय में रह रहे हैं वो है प्रेजेंट, और भविष्य काल में किसी स्पेसिफिक टाइम में किसी काम का पूरा हो जाने की कल्पना करना, उसे हम बोलेंगे future perfect tense. जैसे ये कार्य पूरा हो चुका होगा एक स्पेसिफिक टाइम में भविष्य काल में। तो वर्क का पूरा होना, किसी कार्य का पूरा होना भविष्य काल में, उसे हम बोलेंगे future perfect tense. अब नेक्स्ट है, हम Examples देख लेते हैं। जैसे वह इस महीने के अंत तक काम पूरा कर चुकी होगी। अब महीने के अंत तक ये एक स्पेसिफिक टाइम है कि इस स्पेसिफिक टाइम में भविष्य काल में, मतलब हम इमेजिन कर रहे हैं कि वह यह काम पूरा कर चुकी होगी। तो ये future perfect tense है। नेक्स्ट है, वह कल अपना रात का खाना समय पर खा चुकी होगी। तो कल रात का खाना, तो ये एक स्पेसिफिक टाइम है कि स्पेसिफिक टाइम में वो अपना काम पूरा कर चुकी होगी, लेकिन भविष्य काल में हम कल्पना कर रहे हैं। This is future perfect tense. तो काम का पूरा हो चुका होना भविष्य काल में, उसे हम बोलेंगे future perfect tense. और इन वाक्यों के अंत में आता है चुकी होगी, चुका होगा, चुके होंगे, चुकेगी, चुकेगा, चुकोगी या होगा या लेगी, ये सब आता है इन वाक्यों के अंत में। अब हम देखते हैं कि future perfect tense की रूल्स क्या हैं। तो सेंटेंस हमें फॉर्मेट पता है कि सेंटेंस फॉर्मेट क्या होता है। सबसे पहले सब्जेक्ट आता है और future perfect tense में Helping वर्ब और मेन वर्ब यूज़ होगी, दोनों एक साथ यूज़ होंगे और देन ऑब्जेक्ट यूज़ होगा। तो Helping वर्ब जो है ये हमें बताती है कि जो कार्य है भविष्य काल में हो रहा है और उसकी कल्पना हो रही है, तो ये Helping वर्ब के थ्रू पता लगता है। और मेन वर्ब होता है जो कार्य के बारे में बताती है कि कौन सा कार्य हो रहा है, जैसे खाना पीना, दौड़ना, चलना, ये सब मेन वर्ब्स हैं। और Helping वर्ब बताती है कि वह भविष्य काल में वह खा चुकी होगी, वह ले चुका होगा। तो ले चुका होगा, चुकी होगी, ये सब Helping वर्ब्स होती हैं जो हमें टाइम के बारे में बताती हैं, राइट। और ऑब्जेक्ट होता है जिस पे कार्य हो रहा होता है और सब्जेक्ट जो कार्य को करता है। अब हम देखते हैं कि Helping वर्ब आप कौन सी यूज़ करोगे। तो Helping वर्ब आप यूज़ करोगे will have और shall have. तो will have और shall have Helping वर्ब हम सब्जेक्ट के साथ यूज़ करते हैं, लेकिन कौन से सब्जेक्ट के साथ आप will have use करोगे और कौन से सब्जेक्ट के साथ आप shall have use करोगे, अब वो देखते हैं। अब आपको पता है सिंगुलर का मतलब होता है एक वचन, मतलब एक, और प्लूरल का मतलब होता है बहुवचन, मतलब एक से ज़्यादा। अगर सब्जेक्ट एक होता है, जैसे ही, ही जो है वो मेल पर्सन के लिए यूज़ हो रखा है, एक प्रोनाउन है जो नाउन की जगह, मेल नाउन की जगह यूज़ हो रखा है। सो ही के साथ हम will have use करेंगे क्योंकि सिंगुलर है, और जॉन सिंगुलर है तो will have use करोगे। शी फीमेल की जगह यूज़ हो रखा है प्रोनाउन, तो she will have, Myra will have. और इट जो है वो एनिमल्स और ऑब्जेक्ट्स को डिनोट करता है, उसकी जगह यूज़ होने वाला प्रोनाउन है, तो इट के साथ भी आप will have use करोगे क्योंकि ये सिंगुलर है। देन आई के साथ आप will have use नहीं करोगे, आई के साथ आप shall have use करोगे।
और यू तुम अगर एक हो तो उसके लिए आप will have use करोगे। अब है प्लूरल, तो प्लूरल में आता है जैसे वी, हम, तो हम के लिए आप Shall have use करोगे। तो यहाँ पर देखिए Shall have आई के साथ यूज़ हो रखा है और वी के साथ यूज़ हो रखा है। देन दे के साथ आप will have use करोगे और यू अगर एक से ज़्यादा को आप बता रहे हो तो उस केस में आप will have use करोगे। तो Shall have का यूज़ होगा वी और आई के साथ और बाकी सबके साथ आप will have use करोगे। अब आपको पता लग गया है कि will have और Shall have का यूज़ कहाँ होता है। ये Helping Verbs है। अगर हम इनके साथ वर्ब लगाते हैं तो वो देखते हैं वर्ब जो होती है वो क्रिया होती है, कार्य होता है, जो मेन कार्य चल रहा होता है। अब आपको पता है कि वर्ब की थ्री फॉर्म्स होती है, जैसे ड्रिंक, ड्रैंक, ड्रंक, राइट। अब यहाँ पे ये तीनों फॉर्म्स जो हैं ये अलग-अलग हैं। और यहाँ पर देखिए वर्क, वर्कड, वर्कड। अब यहाँ पर ये दोनों फॉर्म्स में एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, ईडी ईडी। अब जो सबसे पहली वाली है ड्रिंक, ड्रैंक एंड ड्रंक, ये इरेगुलर वर्ब है। दैट मीन्स यहाँ पे कोई पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है और इसे हम अनियमित क्रिया भी कहते हैं। अब जो वर्क है इसमें एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, ईडी ईडी लग रहा है, ठीक है। तो ये रेगुलर वर्ब है, नियमित क्रिया एक पैटर्न फॉलो कर रही है, इसीलिए ये रेगुलर वर्ब है। अगर हम यहाँ पर रेगुलर वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ कर रहे हैं वर्कड, और आपने ये याद रखना है कि future perfect tense में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। तो जैसे यहाँ पर ही will have worked और John will have worked, she will have worked, Myra will have worked, it will have worked, I shall have worked, you will have worked, we shall have worked, they will have worked, then you will have worked, right. He will have worked, वह काम कर चुका होगा। John will have worked, John काम कर चुका होगा। She will have worked, वह काम कर चुकी होगी। Myra will have worked, Myra काम कर चुकी होगी। It will have worked, यह काम कर चुका होगा। I shall have worked, मैं काम कर चुका हूँगा। You will have worked, आप काम कर चुके होंगे। We shall have worked, हम काम कर चुके होंगे। They will have worked, वे काम कर चुके होंगे। You will have worked, तुम काम कर चुके होंगे। मतलब भविष्य काल में कल्पना की जा रही है कि ये काम पूरा हो चुका होगा एक स्पेसिफिक टाइम पर। तो यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ होगा। तो यहाँ पे जैसे अगर ड्रिंक का ड्रिंक आप यूज़ करते हो, पीना यूज़ करते हो, तो उसकी थर्ड फॉर्म ड्रंक यूज़ होगी। और वर्क करना, अगर ये आप वर्ब यूज़ करते हो तो इसकी थर्ड फॉर्म वर्कड यूज़ होगी।
अब है future perfect tense. अब सेंटेंस फॉर्मेट आपको पता लग गया है, तो helping verb shall have will have use होगी और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। अब जैसे Examples देखते हैं, वह अपना काम कर चुका होगा, मतलब भविष्य काल में हम कल्पना कर रहे हैं कि वह इस टाइम पर अपना काम कर चुका होगा। तो जैसे वे अपना नाश्ता बना चुके होंगे, ठीक है, तो ये है future perfect tense. तो यहाँ पर देखिए वह सब्जेक्ट है, चुका होगा Helping वर्ब, और करना मेन वर्ब है और अपना काम ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पर हो जाएगा he will have done his work. He subject है, will have helping verb है और डू का डन हो जाएगा थर्ड फॉर्म और his work object है। अब ऐसे ही नेक्स्ट है वे सब्जेक्ट है, चुके होंगे Helping वर्ब, बनाना बना चुके होंगे, तो बनाना क्या है, मेन वर्ब है, अपना नाश्ता ऑब्जेक्ट है। तो they will have made their food. तो यहाँ पर दे जो है वो सब्जेक्ट है, will have helping verb है और मेक का मेड हो जाएगा जो मेन वर्ब है, their food क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये फ्यूचर भविष्य काल में किसी काम के पूरा होने की आ, संभावना है, तो इसे हम बोलेंगे future perfect tense. चलिए अब हम देख लेते हैं कि सब्जेक्ट कौन सा होता है। तो सब्जेक्ट किसी भी पर्सन का नाम हो सकता है, अगर कोई लड़का है तो उसकी जगह आप प्रोनाउन ही यूज़ कर सकते हो, अगर कोई लड़की है तो she use करते हो। और ऐसे ही वी, दे, यू, आई और it use होता है प्रोनाउंस। और किसी भी जगह का नाम हो सकता है, किसी भी कंट्री का नाम, सिटी का नाम या फिर टाउन का नाम हो सकता है, किसी भी चीज़ का नाम हो सकता है जैसे बुक, टेबल और पेन वगैरह, राइट। ऐसे ही Helping वर्ब्स जो हैं वो will have और shall have use होगी, जिसका मतलब होता है चुकी होगी, चुका होगा, चुके होंगे, चुकेगी, चुकेगा या फिर चुकोगे। और shall have का यूज़ हम करेंगे आई और वी के साथ, और will have का यूज़ होगा ही, she, it और अदर्स, जितने भी नेम्स हैं उनके साथ will have का यूज़ होगा। और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी, जैसे हमें पता है दौड़ना को हम बोलेंगे रन, रैन, then run, ये थ्री फॉर्म्स हैं, तो थर्ड फॉर्म हम यूज़ करेंगे। ऐसे ही चलना वॉक है, वॉक्ड, वॉक्ड, और ये थर्ड फॉर्म हम यूज़ करेंगे। और पढ़ना रीड, रेड, रेड, तो थर्ड फॉर्म हम future perfect tense में यूज़ करेंगे। अब है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट होता है जिस पे कार्य होता है, उसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। और ये भी किसी पर्सन का नाम हो सकता है या फिर लड़का या लड़की। अब यहाँ पर देखिए अगर आप प्रोनाउंस को यूज़ करते हो तो उनमें चेंज आ जाता है। ही को एज ए अगर एज एन ऑब्जेक्ट आप यूज़ करोगे तो उसका हिम हो जाएगा, शी को एज एन ऑब्जेक्ट यूज़ करोगे तो हर हो जाएगा, वी को एज एन ऑब्जेक्ट यूज़ करोगे तो अस हो जाएगा, दे का देम हो जाएगा और यू का यू ही रहेगा as an as an object और एज ए सब्जेक्ट दोनों में सेम रहेगा। आई का मी हो जाएगा और इट का इट रहेगा। तो इट और यू ये दोनों एज ए सब्जेक्ट और एज एन ऑब्जेक्ट सेम रहते हैं। और किसी भी जगह का नाम, देश का नाम, सिटी का नाम, नगर का नाम, ये सब सेम होते हैं। Name of thing, book, table, pen, ये भी सेम है, राइट। अब है Examples future perfect tense के। अब हम Examples देखते हैं। अब future perfect tense के टाइप्स हैं। टाइप्स कौन कौन से हैं? जैसे अगर सिंपल हो तो सिंपल किस तरह का सेंटेंस होगा, उसके आने से पहले मैं यह किताब पढ़ चुकूँगा। अब उसके आने से पहले एक स्पेसिफिक टाइम हो गया कि उसके आने से पहले मैं ये काम पूरा कर चुका हूँगा, राइट। और ये है अफर्मेटिव सेंटेंस जो सिंपल है। अब उसके बाद है उसके आने से पहले मैं ये किताब नहीं पढ़ चुकूँगा। अब ये कौन सा है? नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पर नहीं वर्ड यूज़ हुआ है। क्या उसके आने से पहले मैं यह किताब पढ़ चुकूँगा? अब क्या यूज़ हो रखा है? तो ये है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट है क्या उसके आने से पहले मैं यह किताब नहीं पढ़ चुकूँगा? अब यहाँ पे नहीं भी है और क्या भी है, तो ये हो गया नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस। उसके आने से पहले मैं यह किताब क्यों पढ़ चुकूँगा? अब यहाँ पर क्वेश्चनिंग हो रही है कि क्यों पढ़ चुकूँगा, तो ये है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड यूज हो रहे हैं यहाँ पे, क्यों, राइट। ऐसे ही उसके आने से पहले मैं यह किताब क्यों और नहीं पढ़ चुकूँगा, तो ये है negative interrogative sentence W H family के। तो डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स क्या होते हैं? जैसे when, why, where, whose, how, how much, how many. तो ये है डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स। व्हेन का मतलब होता है कब, वाई क्यों, वेयर कहाँ, हुज किसका, हाउ कैसे, हाउ मच कितना। हाउ मच यूज़ होता है उन नाउन्स के साथ जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, जैसे मिल्क, वाटर, इनको हम काउंट नहीं कर सकते। और हाउ मैनी का यूज़ होता है उन नाउन्स के साथ जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जैसे बुक्स, पेन, इनको हम गिन सकते हैं, राइट। चलिए सबसे पहला देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव सेंटेंस क्या होता है और इसका सेंटेंस फॉर्मेट क्या है। तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट यूज़ करोगे, then helping verb shall have will have use होगी, देन मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट यूज़ होगा, राइट। अब इसके Examples देखते हैं, जैसे निखिल अगले सप्ताह तक चला जाएगा। अब अगले सप्ताह एक टाइम हो गया, स्पेसिफिक टाइम हो गया कि इस टाइम तक वो चला जाएगा, कल्पना कर रहे हैं। तो इसका हो जाएगा निखिल और Helping वर्ब हो जाएगी will have क्योंकि ये सिंगुलर है, और चला जाना मतलब लीव, तो लीव का थर्ड फॉर्म लेफ्ट हो जाएगी और अगले सप्ताह by next week. Nikhil will have left by next week. Next है पुलिस चालक को गिरफ्तार कर लेगी। The police will have arrested the driver. ठीक है, द पुलिस will have, क्योंकि पुलिस सिंगुलर है तो will have use होगी, अरेस्ट का हो जाएगी third form arrested, the driver, तो चालक क्या है, ऑब्जेक्ट है, देन लास्ट में द ड्राइवर। वह आम खा चुका होगा। He will have eaten mango. He object है, will have, ईट का ईटन हो जाएगा, देन मैंगो। मैं रविवार तक अपना कार्य समाप्त कर, कर दूंगा। I shall have, आई के साथ shall have helping verb और मेन वर्ब फिनिश का फिनिश्ड हो जाएगा और ऑब्जेक्ट है माई टास्क, अपना कार्य, और समय बताया है रविवार तक, by Sunday. I shall have finished my task by Sunday. तो जो टाइम है वो हम लास्ट में यूज़ करेंगे ऑब्जेक्ट के बाद, राइट। अब है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में हम नॉट यूज़ करते हैं। तो नॉट जो होगा वो Helping वर्ब और मेन वर्ब के बीच में यूज़ होगा। नॉट का हम यूज़ करेंगे Helping वर्ब और मेन वर्ब। अब Helping वर्ब क्या है? Helping वर्ब है जैसे will have. अब ये टू वर्ड्स हैं तो ये दोनों वर्ड्स बाइफर्केट हो जाएंगे और इनके बीच में नॉट आ जाएगा, ये याद रखना है आपने। तो Helping वर्ब और मेन वर्ब के बीच में तो नॉट लगेगा, लेकिन Helping वर्ब में टू वर्ड्स हैं तो वो टू वर्ड्स बाइफर्केट हो जाएंगे और उनके बीच में नॉट आ जाएगा, right. Subject, helping verb, not, then have, main verb, then object. जैसे subject plus will not have plus object, और अगर आई और वी आता है तो subject plus shall not have plus object. वह क्रिकेट नहीं खेल चुका होगा। He will not have played cricket. तो विल और हैव के बीच में हम नॉट यूज़ करेंगे, और देखा जाए तो इन दोनों के बीच में नॉट यूज़ हो रहा है, ठीक है, Helping वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट है। अब नेक्स्ट है, आपने आम नहीं खाए होंगे। You will not have eaten mango. You will not have eaten mango. वह अपना काम नहीं कर चुका होगा। He will not have done his work. तुम्हारे आने से पहले मैं अपना पाठ याद नहीं कर चुकूंगा। I shall not have learned my lesson before you come. I shall not have learned my lesson. अब टाइम क्या है? बिफोर यू कम, तुम्हारे आने से पहले, बिफोर यू कम।
तो यहाँ पे ये फर्स्ट फॉर्म लगेगी बिफोर यू कम, क्योंकि भविष्य काल में बात की जा रही है तो बिफोर यू कम, कम की ये फर्स्ट फॉर्म है। नेक्स्ट है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। अब इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होगा? Helping वर्ब विल और शैल, then subject, then have, उसके बाद main verb, then object. Interrogative sentence में क्या होगा? विल और शैल, क्योंकि Helping वर्ब में will have और Shall have होता है, तो विल और शैल और हैव ये दोनों बाइफर्केट हो जाएंगे और इसके बीच में सब्जेक्ट आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल्स, क्या हम अपनी पुस्तक खरीद चुके होंगे? Shall we have bought our books. तो यहाँ पे इनके बीच में सब्जेक्ट है शैल और हैव, क्योंकि Helping वर्ब के टू वर्ड्स हैं इसलिए बाइफर्केट हो जाएंगे। नेगेटिव में नॉट बीच में आ जाएगा, इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट बीच में आ जाएगा। ये आपने याद रखना है क्योंकि इंटेरोगेटिव है तो सब्जेक्ट बीच में आ जाएगा। Shall we have bought our books, तो शैल we have bye का बॉट हो जाएगा, आर बुक्स क्या है, ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट है, क्या राम के आने से पहले हम अपनी पुस्तक खरीद चुकेंगे? Shall we have bought our books before Ram comes, right? Before Ram comes. अब यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हम यूज़ करेंगे क्योंकि ये कल्पना की जा रही है, काम पूरा नहीं हुआ है, भविष्य काल में किसी की कल्पना की जा रही है। तो टाइम, अगर टाइम में सब्जेक्ट आता है और मेन वर्ब आती है तो आप उसमें कौन सी टेंस यूज़ करोगे? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। तो यहाँ पे आ जाएगा राम कम्स। क्या तुम खाना बना चुके होंगे? Will you have cooked food. Next, क्या मेहमान के आने से पूर्व तुम खाना बना चुके होंगे? Will you have cooked food. अब आने से पहले तो बिफोर द गेस्ट कम्स, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में क्या आ जाएगा? कम का कम्स, क्योंकि गेस्ट सिंगुलर है, राइट। नेक्स्ट है नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस, जिसे हम प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य कहते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, हमें पता है कि विल और Shall have के बीच में नो सब्जेक्ट लगता है, लेकिन अगर नेगेटिव होता है तो सब्जेक्ट के, सब्जेक्ट के साथ नॉट लगेगा, राइट। तो will shall plus subject not then have then main verb then object. अब यहाँ पर देखिए, क्या वह बाजार नहीं पहुंच गया होगा? Will he not have reached the market. अब यहाँ पर विल और हैव इन दोनों दोनों के बीच में है सब्जेक्ट और not, then reached the market. Reach का रीच्ड ये मेन वर्ब है, उसकी थर्ड फॉर्म है। क्या छात्रों ने काम पूरा नहीं कर लिया होगा? Will the students not have completed the work. अब यहाँ पर will have के बीच में सब्जेक्ट है और नॉट है, कंप्लीटेड, कंप्लीट की third form completed the work.
क्या वह रविवार तक मेरा काम पूरा नहीं कर चुका होगा? Will he not have finished my task by Sunday? Will have के बीच में सब्जेक्ट है और नॉट है, देन मेन वर्ब जो है उसकी थर्ड फॉर्म, माई टास्क क्या है ऑब्जेक्ट और टाइम है बाय संडे। क्या तुम यह फिल्म नहीं देख चुकोगे? Will you not have watched this movie? और will have के बीच में सब्जेक्ट है not, watched this movie. Next है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, लेकिन डब्ल्यू एच फैमिली के। तो डब्ल्यू एच फैमिली में क्या होता है कि डब्ल्यू एच फैमिली का जो वर्ड है वो सबसे पहले आ जाता है, देन Helping वर्ब और मेन वर्ब के बीच में सब्जेक्ट आएगा। अब आपको पता है Helping वर्ब के टू, टू वर्ड्स हैं, तो ये दोनों बाइफर्केट हो जाएंगे और इनके बीच में सब्जेक्ट आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पर देखिए वह कहाँ जा चुका होगा, तो कहाँ का है where, where then Helping verb, verb जो होगी वो will have होगी और will have के बीच में सब्जेक्ट यूज होगा, राइट। देन लास्ट में gone, main verb, where will we have gone. आप सोने से पहले पत्र क्यों लिख चुके होंगे? Why will you have written a letter before sleep? ठीक है, वाई देन विल और हैव के बीच में subject, then written a letter before sleep, सोने से पहले, बिफोर स्लीप। रिया की परीक्षा कब शुरू हो चुकी होगी? कब का when will Riya's examination, Riya की परीक्षा, right, Riya's examination has started. तो विल और हैज के बीच में क्या होगा? रियाज एग्जामिनेशन सब्जेक्ट होगा, देन स्टार्ट का हो जाएगा स्टार्टेड। वह कहाँ जा चुका होगा? Where will he have gone? तो वेयर और विल और हैव के बीच में सब्जेक्ट, देन मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म गॉन। नेक्स्ट है इंटेरोगेटिव सेंटेंस डब्ल्यू एच फैमिली के जो थ्री वर्ड्स हैं, whose, how many, how much. तो इन तीनों के केस में इनके साथ ऑब्जेक्ट लगाओगे और विल और हैव के बीच में सब्जेक्ट, देन मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे वह किसकी पुस्तक पढ़ चुका होगा? Whose book will he have read? Whose book will और हैव के बीच में सब्जेक्ट, रीड की थर्ड फॉर्म रेड। नेक्स्ट है वह कितनी किताबें पढ़ चुका होगा? हाउ मेनी बुक्स विल और हैव के बीच में subject, then read. How many books will he have read? वह कितना दूध ला चुका होगा? How much milk will he have brought? तो विल और हैव के बीच में सब्जेक्ट, देन बाय का हो जाएगा ब्रॉट।
अब है negative interrogative sentence W H family में, जिसमें नॉट यूज़ किया जाता है, तो सब्जेक्ट के साथ यहाँ पे नॉट लग जाएगा, राइट, बाकी एज सच रहेगा। और इसके एग्जाम्पल्स है, वह किसकी पुस्तक नहीं पढ़ चुका होगा, whose book will he not have read. अब सब्जेक्ट के साथ नॉट यूज़ होगा और विल और हैव के बीच में यूज़ होगा, राइट। वह कितनी किताबें पढ़ नहीं चुका होगा, how many books will he not have read. अब यहाँ पे ही और नॉट, सब्जेक्ट और नॉट है विल और हैव के बीच में, राइट। वह कितना दूध नहीं ला चुका होगा, how much milk will he not have brought. तो विल और हैव के बीच में सब्जेक्ट और नॉट है। So this is all about future perfect tense. अब हम देखते हैं एक्सरसाइज और देखते हैं कि कितना आपने कैप्चर कर लिया है अब तक। तो सबसे पहला जो ट्रांसलेशन है इन English वो है सेंटेंस, वह खाना बना चुकी होगी, तुम्हारे सोने से पहले वह घर आ नहीं चुका होगा। नेक्स्ट है, चपरासी घंटी बजा चुका होगा, क्या वहाँ स्कूल खुल गए होंगे। नेक्स्ट है, तुम यहाँ क्यों नहीं आए होंगे। आप वीडियो को पॉज कीजिए और अपने आंसर्स जो हैं वो कमेंट सेक्शन में लिखिए। चलिए अब आंसर्स चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहला है, वह खाना बना चुकी होगी, she will have cooked food. तो वह she, helping verb will have, cook का कुक्ड हो जाएगा और फूड ऑब्जेक्ट है। तुम्हारे सोने से पहले, तो सोने से पहले क्या है, समय है, स्पेसिफिक टाइम है, तुम्हारा सब्जेक्ट है, वह घर आ नहीं चुका होगा। तुम्हारा सोना सोने से पहले, तो ये जो सोने से पहले वाला है ये सेकंड ट्रांसलेशन है, तो फर्स्ट वाली ट्रांसलेशन में सब्जेक्ट वह है, वह घर आ नहीं चुका होगा। तो he will not have gone home, he will not have gone home before you sleep, right, before you sleep. चपरासी घंटी बजा चुका होगा। अब हम आंसर्स देखते हैं। तो पहला है, वह खाना बना चुकी होगी, तो वह का है शी और helping verb will have, cook का कुक्ड हो जाएगा मेन वर्ब, देन ऑब्जेक्ट है फूड, खाना फूड। तुम्हारे सोने से पहले वह घर नहीं आ चुका होगा, आ नहीं चुका होगा। अब यहाँ पर देखिए वह घर आ नहीं चुका होगा, तो इस सेंटेंस की हम फॉर्मेशन करेंगे और टाइम जो है तुम्हारे सोने से पहले, ये हम सेकंड जो ट्रांसलेशन है ये बाद में करेंगे, जो फर्स्ट है वो सबसे पहले करेंगे। तो सेकंड ट्रांसलेशन हमें पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगा और first translation future perfect tense है। तो यहाँ पर हो जाएगा ही, ही के साथ विल नॉट हैव, क्योंकि नेगेटिव है, he will not have come की थर्ड फॉर्म कम होगी, home before you sleep, before you sleep. चपरासी घंटी बजा चुका होगा, तो the peon will have rung the bell. ठीक है, रिंग का रंग हो जाएगा, द बेल ऑब्जेक्ट है, पियोन के साथ हम will have use करेंगे। क्या वहाँ स्कूल खुल गए होंगे? Will the schools have open there. अब यहाँ पे विल और हैव के बीच में हम ऑब्जेक्ट लगाएंगे और ओपन का हो जाएगा ओपन्ड। तुम यहाँ क्यों नहीं आए होंगे? Why will you not have come here. तो डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड सबसे पहले लगेगा और विल और हैव के बीच में सब्जेक्ट और नॉट, देन कम की थर्ड फॉर्म कम होएगी, हियर यहाँ, ये ऑब्जेक्ट है। So this is all about the future perfect tense. Thank you for watching this video. अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक बटन प्रेस कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video.